तो भाई जब बात आती है ना Social Science की, यानी कि एसएसटी की, तो अच्छे से अच्छे स्टूडेंट्स को पसीना छूट जाता है। क्यों छूट जाता है? क्योंकि एसएसटी का मतलब मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट समझते हैं कि भाई रट्टाफिकेशन है, बहुत सारे डेटाज होंगे, डेट्स होंगे, मैप्स होगा, मतलब बहुत ज्यादा हॉटपॉच होगा। और इसी हड़बड़ी में मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स होते हैं वो इस इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट को जिसमें वो Score कर सकते हैं उसको इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। ये सब्जेक्ट कहीं ना कहीं मिस हो जाता है और स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं इस बात को भी भूल जाते हैं कि भाई जब आप एक board exam, specially when we are talking about board exam, जब आप एक एग्जाम की बात कर रहे हो तो उसमें सारे सब्जेक्ट्स को इक्वल इंपॉर्टेंस दिया जाना चाहिए, ना कि किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को। जैसे आपने साइंस को ही बहुत ज्यादा हैवी मान लिया या बहुत अच्छा मान लिया या मैथ्स को अच्छा मान लिया या इंग्लिश को अच्छा मान लिया, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हर सब्जेक्ट स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है और कहीं ना कहीं सबका कंट्रीब्यूशन होता है आपके हाईएस्ट जो Score है ना उसको पाने में, हाईएस्ट परसेंटेज को कवर करने में। तो 99% मार्क्स आप ला सकते हो एसएसटी में सिर्फ 3 से 4 महीनों के अंदर अंदर में। It's absolutely very very much easy. हम ऐसे ही बात नहीं कर रहे हैं, मैं आपको काफी चीजें, कुछ काफी इंपॉर्टेंट चीजें और एक पूरा डेटा प्लान मैं आपको दूंगा कि अगले 3 महीनों में आपको क्या-क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, किन चैप्टर्स में आपको ज्यादा ध्यान देना है। और उससे भी अच्छा हम आपको बात यह बताएंगे कि भाई कहां कहां जो है ना सिलेबस के अंदर में किन पर्टिकुलर चैप्टर्स में आपको ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। सो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। शेयर दिस वीडियो, लाइक अभी कर सकते हो, बिकॉज यहां पे तो मैं आपको अपने चैनल पे, जैसा आपको पता है भाई, हम यहां पे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जो स्टडी नोट्स होते हैं वो देते हैं, that is also free of cost. तो बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और जल्दी से हम बढ़ते हैं अपने सेकंड स्लाइड की तरफ। तो यहां पे मैं शुरुआत करूंगा भाई कि जितने भी जो आपके इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं ना Class 10 सिलेबस के, वो यहां पर आपके सामने में दिए हुए हैं। पहले starting from history and geography, लेकिन उससे पहले भी क्या आपको ये पता है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि डिलीटेड पोर्शन जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने सिलेबस से ही क्यों शुरू किया, क्योंकि भाई अगर आप अपने सिलेबस को ही नहीं जानते हो, स्टार्टिंग होता है ना नो योर सिलेबस, अगर आप अपने सिलेबस को ही नहीं जानते हो इट मींस आपको यही नहीं पता कि आपको जंग लड़नी कहां है, ठीक है। तो अगर वो नहीं पता तो बता देना, डिलीटेड सब जो चैप्टर्स हैं या टॉपिक्स हैं या पोर्शंस हैं उसके लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो दे दूंगा ताकि आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। तो यहां पे देखो भाई शुरू हो जा रहा है यहां पे आपका चैप्टर नंबर 1 2 3 4 5। यहां हिस्ट्री में आपका rise of nationalism in Europe है, देन चैप्टर नंबर 2 है nationalism in India, then chapter number 3 making global world, chapter 4 age of industrialisation, chapter 5 है आपका print culture and modern world. ये आपको पढ़ने हैं आपको हिस्ट्री में, जिसमें से एक दो चैप्टर थोड़े से लेंदी हैं और कुछ चैप्टर जो हैं वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो कि आपको बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए। अब हम बात करते हैं ज्योग्राफी में, जिसमें 7 चैप्टर्स हैं, resources and development, forest and wildlife resources, water resources, agriculture, minerals and energy, manufacturing industry. Manufacturing industry से क्वेश्चन आते ही आता है तो इस पे ध्यान देना होगा। लाइफलाइंस ऑफ नेशनल इकोनॉमी, यहां से भी क्वेश्चन आते ही आता है। तो कहां कहां से किधर से क्वेश्चन आते हैं मैं भी सारी बातें आपको बताऊंगा। लेकिन अब बढ़ते हैं आगे इको और पॉलिटिकल साइंस की तरफ। तो इकोनॉमिक्स में आपके ये पांच चैप्टर हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, development, sectors of Indian economy, money and credit and so and so. यहां पॉलिटिकल साइंस का आपका पूरा पार्ट यहां आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो यहां पे देखो भाई, पहले मैंने आपको सिलेबस एक दिखा दिया और एक फ्रेम में दिखाया ताकि आपको पता चले कि आपको पढ़ना कैसे है, कहां कहां से है, ठीक है। अब हम चलते हैं कि सिलेबस में क्या आपको पता है कि पर्टिकुलर चैप्टर से कहां कहां से जो पॉइंट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, किन टॉपिक्स को आपको पहले फोकस करना चाहिए, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं the rise of national nationalism in Europe की, तो यहां पे जैसा देखा गया है भाई कि यहां पे आपको दो क्वेश्चन जो हैं वो एक तरह से फिक्स्ड होते हैं, ठीक है। जर्मनी और इटली का जो यूनिफिकेशन है ना, इस टाइप के क्वेश्चन जो हैं यहां से आते ही आते हैं। So that this is very much important, तो इसको फोकस में आप कर लेना, ठीक है। और मैं तो आपको ये कहूंगा कि भाई देखो, आप पढ़ना जब शुरू कर रहे हो और स्ट्रेटेजी सब जब समझ रहे हो ना, तो एक बात आपको ध्यान रखना होगा कि एक घंटा डेली का आपको 110% देना ही देना है, ये सोच के रखो। जैसे आप हर दूसरे सब्जेक्ट को फोकस कर रहे हो ना, टाइम दे रहे होगे, तो ये भी करना। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताना कि क्या मैं आपके लिए एक टाइम टेबल डिजाइन कर दूं, best time table for you for board examination, ठीक है। Class 10 के हो, 11th के हो, 12th के हो, या कोई भी क्लास के हो, काम सबके आएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो अब हम चल रहे हैं आगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूं कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और एट द एंड लास्ट में हम बात करेंगे कि तीन महीनों को आप बांटोगे कैसे, ठीक है। तो बिना देरी किए हुए जल्दी से शुरू करते हैं यहां पे। और भाई यहां पे जब आप पहुंचते हो, ठीक है, तो यहां पे जब आप पहुंचते हो तो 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 तो, तो यहां ये देखो, यहां पे हम बात कर ले रहे हैं यहां की, ठीक है। अब आप यहां ध्यान से देखो, ये जब आप हिस्ट्री की बात करते हो ना, तो यहां पे देखो the rise of nationalism in Europe, तो यहां पे देख रहे हो ये कुछ पॉइंट्स जो कलर्ड है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन तो कहीं से भी आ सकता है, लेकिन देखो the making of nationalism in Europe, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने अभी अभी आपको कहा कि यहां से क्वेश्चंस आते ही आता है, ठीक है। और the making of Germany and Italy, जो यूनिफिकेशन वाला बात हुआ था ना, एकीकरण वाला बात, तो यहां से इनसे भी क्वेश्चन बहुत पूछता है, तो आपको इस पे भी फोकस करना है। Then moving on to chapter number two, nationalism India की जब हम बात करें तो ये डिफरेंट टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। लेकिन यहां पे देखो मैप वर्क तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां जहां मैप वर्क आएगा मैं आपको बताते जाऊंगा। The sense of collective belongings या the first world war Khilafat and non cooperation movement, non cooperation, इस चीज पे आपको बहुत ही ज्यादा ध्यान देना है करते वक्त जब आप तैयारी कर रहे होगे उस वक्त, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट चैप्टर नंबर थ्री की तरफ, the making of a global world, जहां पर द इंटरवॉर <coughs> जो इंटरवॉर इकोनॉमी है ना, इस पे भी आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। ज्यादा कुछ मुश्किल नहीं है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान दोगे तो पहुंच जाओगे आप बहुत करीब। अब रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं, ये देखो यहां पे है resources planning in India, conservation of resources, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और लैंड डिग्रेडेशन जो है ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो रहा है, साबित हो रहा है आपके BOARD EXAM को ध्यान में रखते हुए, और मैप वर्क पे भी आपको यहां ध्यान देना है। अब मैप वर्क के लिए मैं आपको बता दूं, मैं आपको एकदम श्योर शॉट वीडियो दूंगा जहां आप देखोगे ना तो आप बस डायरेक्ट आप पहुंच जाओगे अपने लक्ष्य के करीब, तो इसको देख लेना। अब हम बढ़ते हैं forest and wild life. Forest and wild life की जब हम बात करते हैं तो द कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट जो है ना कि भाई हम अपने जंगलों का संरक्षण कैसे कर सकते हैं या जंगलों के साथ साथ में जो वाइल्ड लाइफ है इंडिया में उसका संरक्षण कैसे कर सकते हैं, इस चैप्टर के अंदर यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और वाटर और रिसोर्सेज की जब हम बात करें तो यहां से मैप वर्क से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन आता है, तो यहां भी आपको फोकस करना है। अब आते हैं चैप्टर नंबर फोर की तरफ, एग्रीकल्चर, जहां पे फूड सिक्योरिटी, ठीक है, जो है इस पे ध्यान देना है और मैप वर्क पे। पावर शेयरिंग, अब हम आ जा रहे हैं पॉलिटिक्स की तरफ। हिस्ट्री हमारा कंप्लीट हो गया, डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, ठीक है। और इससे पहले देखो मैंने यहां आपको ज्योग्राफी भी बता दिया था, हिस्ट्री मैंने ऊपर बताया, ज्योग्राफी मैंने यहां बताया, और यहां अब आ रहे हैं हम पॉलिटिक्स की तरफ। तो पॉलिटिक्स की तरफ यहां पे एक बहुत पावर शेयरिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर साबित होता है। और पावर शेयरिंग में एक क्वेश्चन जरूर आता है कि why power sharing is desirable, घुमा फिरा के पिछले कई सालों में इसको पूछा गया, तो इसको आप लोग जरा सा फोकस रखना। As well as federalism chapter में डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, वैसे फेडरलिज्म क्या है पहले आपको यह समझना होगा, ठीक है, राष्ट्रवाद जिसे बोलते हैं वो क्या है, और डिसेंट्रलाइजेशन इंडिया में किस मायने में कहा जाता है या किस क्या चीज होता है, इसको आपको डिफाइन करना होगा काफी अच्छे तरीके से। इसी तरह से जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट से आपको यहां पे ध्यान देना होगा, वुमेन पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, इस टॉपिक को आप लोग टच कर लेना। और साथ ही साथ caste in politics and politics in caste, ठीक है, इसको आप फोकस कर लेना। अच्छा, अब यहां से मैं थोड़ा सा आपको फिर ले जा रहा हूं अपने नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, यहां आ जाओ और एक बार मैं कहूं कमर कस के तैयार हो जाओ यार, किसी भी हालत में, किसी भी हालत में हमें हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में या कह लो ओवरऑल एसएसटी में हमें अच्छा खासा Score करना है। देखना बाद में आप बोलोगे सर बहुत ज्यादा फायदा, और रट्टाफिकेशन की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपसे मांग रहा हूं सिर्फ एक घंटा डेली। अभी से जितना समय बचा है ना, इसमें एक घंटा आप एसएसटी को, Social Science को आप टाइम दे दो, देखो बहुत फायदे में रहोगे। यहां देखो मैंने आपके लिए कुछ बाइफर्केट किया है, 19 OCTOBER से 18 नवंबर तक मैं आपको क्या क्या पढ़ना है ये मैंने आपके लिए कुछ चैप्टर्स को डिवाइड किया है। The rise of nationalism in Europe और नेशनलिज्म इन इंडिया, ये दो हिस्ट्री से मैंने चैप्टर लिया है। अब यहां पे जब बात आती है ना rise of nationalism in Europe, तो ये भाई थोड़ा सा हो जाता है हल्का सा लेंथी चैप्टर, तो आपको थोड़ा सा यहां ध्यान देना होगा, ठीक है। और साथ ही साथ में देखो रिसोर्स एंड डेवलपमेंट हमने लिया है ज्योग्राफी से, और पावर शेयरिंग लिया है पॉलिटिकल साइंस से। पावर शेयरिंग मैंने देखा है बहुत लंबे लंबे चैप्टर्स ये सब नहीं है, बशर्ते अगर आप उसको उसी तरह से डिवाइड करके पढ़ते हो तो, और समझते हुए पढ़ते हो तो। और यहां पे मैं एक बात बोल दे रहा हूं, देखो डेटा वेटा का या डेट्स वगैरह का जो चक्कर होता है ना, वो कंफ्यूजन इसलिए होता है क्योंकि हम अपने नोट्स नहीं लिखते हैं। तो यहां पे मैं आपको एक, एक रामबाण दे रहा हूं कि भाई कुछ भी करके आपको ना अपना जो नोट्स है, ठीक है, वो नोट्स आप किसी भी हालत में नहीं छोड़ना। नोट्स साथ साथ में अपने सेल्फ नोट्स जो है वो पॉइंट वाइज में बनाते रहो। वैसे एसएसटी में एक और बात भी बड़ी उठती है कि सर एसएसटी में पॉइंट्स कितने लिखे हैं, पॉइंट्स बहुत ज्यादा हो जाते हैं। बात सही है, इसको हम किसी और वीडियो में डील करेंगे और इस बात को आप मुझे कमेंट सेक्शन में याद दिला देना, मैं इसको आपके लिए अलग से वीडियो लेकर आऊंगा। अब आते हैं डेवलपमेंट की तरफ, जो है आपका इको के पार्ट से। तो ये आपको जो पांच चैप्टर्स है ना, ये पांच चैप्टर आपको एक महीना के अंदर खत्म करना है, एक एक घंटा के एवरेज में लोगे तो इजीली आपके, आप जोड़ लो छह दिन छह दिन छह दिन अगर करके आप पढ़ते हो तो मतलब छह छह घंटे, तो आपको कितना टाइम लगने वाला है यहां पर। अब आते हैं 19 नवंबर से 18 दिसंबर के बीच में। अब यहां भी मैंने देखो आपको पांच चैप्टर्स आपके लिए डिवाइड किया है। यहां पे age of the age of industrialisation, agriculture, federalism, gender, caste and religion, sectors of the Indian economy. अब जब हम देखो यहां की बात कर रहे हैं ना, तो यहां देखो एक बात आपको बोल दूं, द एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है, जो हिस्ट्री से हमने लिया हुआ है, ये एक है छोटा चैप्टर, ठीक है, कुछ भागों में बटा हुआ है, छह पार्ट्स हैं लगभग, तो इसको आपको पढ़ने में मेरे ख्याल से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। और एक और बात बोल रहा हूं, Social Science का एक और बात, इंपॉर्टेंट बात, कि एक दिन में ना आप ऐसा लो, ऐसा मत लो कि एक चैप्टर पूरा कंप्लीट करना है, दो से तीन पन्ने ही आपको एवरेज तौर पर लेके चलने हैं, मतलब एक घंटा का हो या दो से तीन पन्ने, ठीक है, उतना करो और नोट्स अपना बनाते हुए चलो, ठीक है, ओके फाइन। अब एग्रीकल्चर से हमने लिया है जियो, ज्योग्राफी से federalism, gender, caste and religion, ये है पॉलिटिकल साइंस से, sectors of the Indian economy है आपका इकोनॉमिक्स से, ठीक है। तो I hope कि यहां पर आपको कोई दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है, यहां पे आपको कोई काम दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। और यहां पे देखो भाई, यहां से बहुत सारे चीजें जो है वो बहुत सारे Questions आते हैं, ठीक है, तो आपको यहां ध्यान देना है बाकायदा, ठीक है। अब चलो हम नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट मंथ क्या करना है, वीडियो लंबा नहीं हो इसका भी मुझे ध्यान रखना पड़ता है। 19 दिसंबर से 18 जनवरी 2023 की हम बात कर रहे हैं, तो यहां भी देखो हमने पांच चैप्टर्स लिया है, ठीक है, पर डे एक घंटा के हिसाब से, ज्यादा नहीं मांग रहा हूं मैं आपसे। The making of a global world, minerals and energy resources, manufacturing industries, political parties, money and credit, ठीक है, जिसमें से फर्स्ट वन है हिस्ट्री से, दो लेसन लिए हमने ज्योग्राफी से, एक लिया है पॉलिटिकल पार्टीज से, पॉलिटिकल साइंस से, और एक है आपका इको से। अब यहां पे आप ध्यान दो कि भाई मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज की जब हम बात करते हैं ना, इसकी इसकी, ठीक है, तो यहां पे आप ध्यान देना भाई कि यहां ये जो चैप्टर है ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज से आपके Questions एकदम फिक्स्ड हैं, जो कि आपको Questions आना ही आना है। जैसे कि आपका जूट इंडस्ट्री जो है उससे रिगार्डिंग क्वेश्चन आता है, बहुत सारी चीजें और भी हैं, ठीक है। मनी एंड क्रेडिट की अगर हम बात करें तो यहां ज्यादा पंगा नहीं है, ठीक है, ये ज्यादा लंबे लंबा लेसन मैं नहीं कहूंगा, करीब कुछ वही पंद्रह सोलह सत्रह पन्नों का ये चैप्टर है, तो इसको भी आप फोकस में आप रखना, ध्यान देना और इसको आप कवर करना। मतलब मैं फिर से बोल रहा हूं, ऐसा डिवीजन आपको करना पड़ेगा तब जाकर के आपका कंप्लीट होगा। देखो बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, एक महीना में आपको तीस दिन लगभग मिल रहे हैं, एक सप्ताह में आप छह छह दिन एक एक घंटा पढ़ रहे हो। अब आप उस एवरेज में पकड़ोगे ना तो बस ये चैप्टर्स आपको करने हैं पूरे एक महीना के अंदर अंदर में। I hope कि इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अब हम चलते हैं लास्ट मंथ की तरफ, यानी कि 19 जनवरी से 15 फेब की तरफ, ठीक है, 2023 की तरफ। यहां पर देखो print culture and the modern world, outcomes of democracy, globalisation in Indian economy, lifeline of national economy, forest and wild life, water resources. अब यहां पे देखो भाई दो छोटे चैप्टर्स लिए हैं और एक लंबा चैप्टर को मैंने रखा है, जहां पे देखो print culture and the modern world है ना, ये थोड़ा सा लंबा चैप्टर है जो मैंने लिख भी दिया है, लेकिन नीचे के दो चैप्टर्स जो है ना, फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ और वाटर रिसोर्सेज, ये छोटे चैप्टर्स हैं, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि थोड़ा सा मिक्सचर हो गया, हालांकि छह लेसन यहाँ पे हैं, छह चैप्टर्स, लेकिन दो चैप्टर्स क्योंकि छोटे हैं तो थोड़ा मेकअप हो जाएगा और थोड़ा बहुत तो कंपनसेट करना ही पड़ता है यार, इतना तो हमें ध्यान रखना पड़ता है। अब यहां एक और बात मैं आपको बता दूं कि life line of national economy, यहां से लॉन्ग क्वेश्चन में जो है यहां से क्वेश्चन आना ही आना है, यहां से आपको इसको ध्यान देना ही देना होगा, तो इसको आप लोग ध्यान देना और इस पे फोकस रखना, ठीक है। अब रही बात की हर सब्जेक्ट, हर जो चैप्टर्स हैं, ठीक है, हर चैप्टर्स जो हैं इसके इंपॉर्टेंट नोट्स अगर आप बोल रहे हो तो definitely no need to worry. यहां पे मैं आपको दिखा देता हूं, देखो मैंने आपके लिए वीडियोस डाले भी हैं, ठीक है। ये है हमारा study with Vishal sir channel, इसमें आप सब्सक्राइब करके रख लो भैया। Class 10 11 12 के सारे नोट्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, ठीक है, that is also free of cost, तो देरी बिल्कुल नहीं करना। और यहाँ पे मैं आपको वीडियो सेक्शन में जरा सा ले जा रहा हूँ, अरे यार रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये थोड़ा सा बाहर चला गया, ठीक है। ये देखो, ये देखो यहाँ पे वीडियो सेक्शन में हमें आना था, मैं बार बार खिसक जा रहा हूँ। यहाँ पे देखो मैं आपको इन शॉर्ट करके आपको दिखा दे रहा हूँ, मैंने आपके लिए कल परसों एसएसटी का इंपॉर्टेंट चैप्टर का जो है rise of nationalism in Europe, ये देखो 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया है, श्योर शॉट है, मैं आपको 100% गारंटी दे दे रहा हूं कि यहां से आएगा ही आएगा, नहीं आएगा ना तो आप मुझे पूछ लेना, आप मुझे बता देना, ठीक है। ये देखो class tenth history rise of nationalism in Europe, 100% guarantee, 25 important question है, पक्का आएगा। इसको एक बार वीडियो देखो और प्लीज शेयर करो, चैनल के प्लेलिस्ट में विजिट कर लेना। एंड यस, मैं आपके लिए लगातार ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोज लाते रहूंगा, लगातार लाते रहूंगा, और ना सिर्फ इतना, हम काफी और चीजों में बढ़ेंगे। So that's why I am telling you कि प्लीज यार हमारे जो चैनल है ना स्टडी विद विशाल सर, और इसमें सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि आपको अगर चाहिए एक प्लेटफॉर्म के अंदर सब कुछ, तो आपको जुड़ना होगा हमारे या आपके अपने चैनल Vishal Kumar Jaiswal से और स्टडी विद विशाल सर से, ठीक है। So do subscribe this channel and yes, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बस इतना बताना कि आपको इस पूरे सिस्टम में, स्ट्रेटेजी में आपको कहां कंफर्टेबल जोन लगा और कहां मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा लगेगा। अभी के लिए बस इतना, जय हिंद।